नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोहित परारकर और ये है 2023 की नई हॉंडा सिटी फेसलिफ्ट के आउधार में आ चुकी है तो आए देखते हैं क्या है नया इस गाड़ी में शायद आप पुछेंगे इतने जल्दी फेसलिफ्ट क्यों गाड़ी तो बस 2020 में ही तो लॉंच हुई थी धाई साल हुआ है इस गाड़ी को आके तो थाई साल में फेसलिफ्ट क्यों तो अगर ठीक से गौर करें तो ये गाड़ी इंडिया में थोड़ी लेट आई थी इंडि से शुरुवात हो रही है इस फेसलिफ्ट की और यहां से फिर बाकी मार्केट्स में फेसलिफ्ट इंट्रिफ्ट होगा तो फेसलिफ्ट में क्या नई चीज़े हैं आईए देखते हैं सबसे पहले तो है इस गाड़ी का कलर यह जो नया ब्लू कलर आप देख रहे हो ड़ी इंडिया यह कलर बाकी होंडा सीटी के जनरेशन में भी अवेलेबल था इसे मिलता जुलता ब्लू कलर लेकिन इंडिया में वह इंट्रिउस नहीं हुआ था इंडिया में पहली बार यह वाला नीला रंग आ रहा है और अगर बाकी डिजाइन एलिमेंट्स को देखे तो जो हेडलाइट असेंबली है हेडलाइट असेंबली में कोई भी चेंज नहीं है जो नौ सेगमेंट वाला LED हेडलाम था वही आपको मिलता है टॉपेंड मॉडल के ऊपर लेकिन जो चेंजे आपको नजर आएंगे वह नीचे फॉग लैंप हाउसिंग जो है वह चेंज हो गया ह और नीचे की तरफ फुड़ा अलग मेश डिजाइन है तो यह डिजाइन नया है और अगर थोड़ा दूर से आप देखें तो बेसिकली फॉग लैंप जो है वो उस नए ब्लैक अपलीक के थुरू नीचे वाले मेश को कनेक्ट हो जाते हैं और उपर हेडलाइट को आप इस होंडा सिटी आरेस वाला डिजाइन इंटोड्यूस हुआ था लेकिन दो हजार तेस से वो डिजाइन बंद हो जाएगा होंडा सिटी हाइब्रिट को भी यही वाला डिजाइन आएगा जो आप सामने देख रहे हो जो इसके मिड़ वेरियंट से उसमें थोड़ा चेंज अब बाजू में अगर देखे तो अलोई वील का डिजाइन जो है वो भी चेंज हो गया है यह जो डायमंड कट अलोई वील है इसका डिजाइन पिछली वाली होंडा सिटी से अलग है यह आपको टॉपेंड में 16 इंच साइज में मिलेगा विट 185 सेक्शन टायर और जो मिलेगा जिसका डिजाइन भी अब नया है साइट प्रोफाइल में बाकी ऐसे कोई चेंज है नहीं अपार्ट फॉम दे वील अगर पीछे की तरफ देखे तो टेल लाइट भी हैडलाइट की तरह ही पुरानी वाली गाड़ी से कैरी फोवर्ड कोए है उसमें कोई चेंज न तो बंपर भी चेंज किया गया है एक थोड़ा स्पोर्ट का टाइप का डिफ्यूजर एलिमेंट इसको दिया है और अगर इसको आप नजदी की से देखो तो एक काबन फाइबर लुक इसको दिया गया है और वो सिफ यहां पे नहीं आगे की तरफ भी जो हमने मैश देखा उसके नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहां पे भी आपको वो काबन फाइबर लुक दिया गया है तो यह है चेंजिज या फिर एडिशिन्स ऑन दी आउट साइड यह नए बंपर को लेके इस गाड़ी की जो लेंध है वो 34 मिलिमीटर से बढ़ चुकी है लेकिन यह सिर्फ बंपर के डिजाइन की वजए से कैबिन की जो स्पेस है या फिर कैबिन का जो साइज है उसमें कोई भी चेंज नहीं है यहां आपको रिक्वेस सेंसर नजर आ रहा है इस अ ख्रोम ट्रीटमेंट टो दोर हैंडल लेकिन जो विंडो लाइन ट्रीटमेंट है यहा कुछ ज्यादा क्रोम उन्होंने यूज नहीं किया दोर पैड्स में भी कोई चेंज नहीं है जो जो स्टोरेज पेस वगरा है उसमें भी कोई चेंज नहीं है जो अपोल्स्री है उसमें भी कोई चेंज नहीं है अपको यही परफोरेटिट अपोल्स्री मिलती है लेधर और जो हैडरेस हमें पिछली वली होंडा सिटी में पसंद आये थे वही हैडरेस इसमें भी कंटीनियो होते हैं पीछे की तरफ भी आपको तीन हैडरेस मिलते हैं जो फिक्स है और यह आज तेल नॉट अजस्टिबल अपोलस्री में वापस कोई चेंज नहीं ना ही कोई चेंज नहीं है और कोई चेंज की शायद जरूरत थी भी नहीं पीछे की तरफ आपको दो एसी वेंट्स मिलते हैं यूँल आलसो गेट टू चाजिंग सॉकेट दोनों 12 वोल्ट के चाजिंग सॉकेट और चाजिंग सॉकेट की जो बात हो रहे हैं उसमें आप अगर आगे क कि तरफ देखोगे तो यहां पे आपको थोड़ा चेंज नजर आएगा तो यह पेट्रोल वेरियंट है यहां पे आपको यह वायलेस चाजिंग पैड इनजर आता है मसुण यह ही वायलेस चाजिंग पैड यहां की तरफ ट्लेस है इसехाएद अगर्स बिकम ग्मस वायलेस console has been designed तो cup holders कहां कहे हैं, okay so the cup holders are right underneath this यहां से आप इस 12V charger को निकाल के you can just remove the entire wireless charging element और आपके cup holders reveal हो जाएंगे और यह जो wireless charger है वो एकदम खीक से इसमें fit हो जाता है, so no problem there, so जब आपको cup holders की जरुवत हो, तो आप wireless charger को निकाल सकते हैं क्या लगता है आपको इस आरेंजमेंट के बारे में please let me know जो USB ports हैं, आपको USB A port से मिलता है पिछले वाली Honda City की तरह तो यह जो पूरा cluster है that is unchanged यह जो shelf है वो भी unchanged है तो in terms of this design और layout, everything remains unchanged आपको यहां पे wood finish मिलता है Honda City petrol में और hybrid में आपको एक carbon finish मिलता है जैसे हमने बाहर की तरफ देखा वैसा वाला carbon finish आपको यहां पे मिलेगा थोड़ा वो sporty element establish करने के लिए जो infotainment है वो भी पुरानी वाली गाड़ी की तरह 8 इंच वाला infotainment है लेकिन इसका जो overall resolution है that has been improved और reverse अगर मैं डाल दूँ तो ULC की reverse camera का जो resolution है उसको भी उन्होंने enhance किया है इसमें आपको दो views possible है एक wide view and one top view लेकिन आपको इसमें dynamic guidelines नहीं मिलते I am moving the steering now the guidelines remain fixed तो वो आपको इसमें नहीं मिलता in terms of the functionality of the infotainment यहां कुछ changes नहीं है लेकिन एक जो additional feature है वो है कि जो Android Auto और Apple CarPlay था वो अभी wirelessly available है वेकिस आपको दोनों variants में wireless charging pads मिल रहे है तो if you have a new generation phone you can use wireless charging as well as wireless Apple CarPlay और Android Auto तो यह इसमें एक नया addition Honda ने किया है अगर उपर की तरफ देखे तो even the rear view mirror is now a frameless design और अगर उसके पीछे की तरफ देखे तो यह जो element है पूरा this is now coming from the hybrid इसका मतलब ही है कि इसके अंदर radars और camera लगा हुआ है एक बार बाहर से भी आपको दिखा देता हूँ what that means is कि Honda City Hybrid के तरह इस गाड़ी में भी आपको Honda का sensing ADAS safety set मिलता है तो you will see this wide-angle camera and the radars तो इसके चलते अभी आपको Honda City Petrol के अंदर भी ADAS functionality मिलती है and the good news is कि आपने ब्रोशर में देखा होगा सिर्फ S variant जो है जो नया एक variant इंटर्डूस किया है S variant which is now the lowest variant पहले V से चालू होता था अभी S is the new base variant जो 11.49 lakh से चालू हो रहा है एक showroom तो उन्होंने जो entry point है price की वो कम कर दी है Honda City की और V variant onwards आपको ये sensing ADAS functionality मिलेगी तो अगर हम यहाँ पे home में जाके safety support में जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि it is now giving you the ADAS functions तो ADAS functions क्या है वो भी देखते है you have road departure mitigation तो अगर मान लो की road में कोई curve है और आपकी गाड़ी थोड़ी सी you know deviate हो रही है आपकी नजर अपका ध्यान नहीं आपकी नजर road पे नहीं है और गाड़ी थोड़ी deviate होने लगती है तो गाड़ी खुद से थोड़ा सा steering input खुद से लगा के it will come back in the middle of the lane similarly we also have the lane keep assist तो अगर lane में गाड़ी आप बराबर नहीं चला रहे हो थोड़ा सा deviate हो रहा है lane से बाहर जा रहे हो तो automatically थोड़ा steering input आजाएगा and the vehicle will be in the center of the lane तो आप यहाँ से lane keep assist on-off कर सकते हो this is the road departure mitigation उसी के नीचे collision mitigation braking तो at certain speeds slow speeds पे automated braking भी करेगी गाड़ी so that is the other ADAS feature that you get and then there is adaptive cruise control as well यहाँ से adaptive cruise control चालू होगा so it only comes on above 30 km an hour और यहाँ से आप distance decide कर सकते हो कि आपको कितना distance यहाँ पे देख सकते हो do you want to keep a very safe distance medium distance यह absolutely low distance तो एकदम मतलब सामने ओली गाड़ी को अपको चिपक किया अगर tracking करना है यह फिर you know adaptive cruise control चाहिए तो you can use that so sometimes we use that when we are shooting in a safe environment of course यह प्लिस पॉलिक रोड़ पे इतना close distance मत रखिएगा हम लोग जब ऐसे कोई close road पे हम जब शूट करते तो sometimes we use functions like these but please don't keep such a small distance if you are using adaptive cruise control अब hybrid में इसी adaptive cruise control का एक नया feature इन्होंने इंट्रिद्स किया है कि जैसे Honda City Petrol में मैंने कहा कि 30 km speed के उपर ही 30 km पे उपर ही यह cruise control काम करेगा adaptive cruise control in the hybrid आप उसको up to zero मतलब full standstill से आप उसको चालू कर सकते हो so it's a low speed assist it's a low speed follow assist तो basically bumper to bumper traffic jam वगरा है उसमें आप उसको low speed follow assist पे डाल दो तो जैसे ही सामने की गाड़ी हिलेगी आपकी गाड़ी automatically उसको follow करेगी so that's a new feature that they have added but it's only available in the hybrid जो और एक feature इसमें है कि सामने की गाड़ी जैसे ही अगर मानलो आप red light पे खड़े हो और आप phone पे busy हो या फिर आप infotainment पे कुछ radio channel वगर आपका radio station change कर रहे हो और सामने की गाड़ी अगर green हो गया signal सामने की गाड़ी निकल गई तो आपको यहां पे एक visual and audio warning आजाएगा कि सामने की गाड़ी निकल चुकी है and you can also continue ताकि पीछे की लोगों को दिक्कत ना हो पीछे लोग होन बजराना चालू करे all that will not happen so that is one more feature that they have added they will tell you की सामने की गाड़ी निकल चुकी है so that is another feature that is also again available on this as a part of the sensing kit तो जैसे मैंने कहा sensing आपको मिलता है second variant onwards गाड़ी की जो pricing है वो 30 से 40 सादर रुपे बढ़ गई है अगर तो the older variants अगर variant to variant अगर करे तो और जैसे मैंने कहा at the lower end you have the new S variant तो जो accessible point है जो entry point है it is more or less similar to the outgoing Honda City but now you have more features in the higher spec of the Honda City or the higher variants of the Honda City तो यह है सब changes इस गाड़ी में आपको क्या लगता है उसके बारे में प्लीज मुझे बोलिएगा यहां डिस्पले में कुछ चेंज नहीं हुआ है आप यहां से उसका डिस्पले का जो ब्राइटने से वो चेंज कर सकते हैं और अगर आप होम में जाके देखे तो there are different things that you can have on this side of the display यह analog speedometer आपको यहां पे मिलता है और यह जो display element है उसमें आपको it's a full color digital display और उसमें आप tachometer set कर सकते हो fuel computer speed and time geforce meter safety support तो मैंने आपको दिखाया which is the sensing settings में जाके आप अलग-अलग settings change कर सकते हो जैसे clock या फिर गाड़ी के settings की door open warning या फिर door auto lock कब होना चाहिए या फिर deflation warning अगर आपके गाड़ी में हवा थोड़ी कम है और आपको पता है और आपको constantly warning नहीं चाहिए तो आप उसको भी off कर सकते हो you can set up the clock over here driver assist system setup तो driver assist में basically वो आपको बोलेगा कि जो सामने की गाड़ी जो proximity distance उसकी warning आपको मिलनी चाहिए की नहीं similarly सामने की जो वेहिकल है वेहिकल I had detected beep तो basically जब ये सामने की गाड़ी बहुत ज़द एकडम से slow हो गई या फिर आपके सामने सडनली कोई आ गया तो शायद आपका ध्यान नहीं तो it will just quickly give you a beep it will give you an audible warning to tell you so these kind of settings you can make changes to in the settings screen अगर और भी देखें तो you will see the meter setup इस meter का setup कर सकते है उस पे आपको क्या-क्या दिखाना है digital side पे आपको trip computer चाहिए fuel display चाहिए etc keyless access setup keyless access के साथ क्या-क्या करना है मतलब automatically lock होना चाहिए कितने time के बाद होना चाहिए आप गाड़ी से अगर चल के दूर चले जाओ तो वो automatically lock करेगा you know those kind of things can all be set over here door setup like I said speed sensing lock या फिर auto door lock all those kind of things you can set up over here तो मैं इसमें अभी जादा details में नहीं जाने वाला because this is carried over from the older Honda City and then you can also customize the display and then there is the information screen कि गाड़ी के अगर कुछ warning signs है कुछ information है जो गाड़ी आपको देना चाहरी है तो वो information screen में आ जाएंगे जैसे low tire pressure या फिर wiper fluid अगर कम है या फिर you know if there are any other errors that are coming from any of the sensors all of that will be listed here on the information screen तो यह है नहीं Honda City क्या लगता है आपको इस गाड़ी के बारे में मुझे कहिएगा इस color के बारे में आपको क्या लगता है वो भी मुझे कहिएगा अगर आपको आज 2023 की Honda City खरीदनी होती तो कौन सा color चूज करते है तो इस बारे में ब्लू इस गाड़ी में चला रहा हूं फिलाल दिल्ली में 11 मार्च को sorry 9 मार्च को 11 बजे हम लोग इसका review पब्लिश करेंगे on youtube.com slash odmag और्ड चैनल पर इसका review आएगा तो definitely उसको देखेगा लेकिन इन अमीन टाइम अगर अपके कोई भी सवाल है इस गाड़ी के बारे में प्लीज कमेंट सेक्शन में डालिएगा इस गाड़ी से डीजल एंजिन निकल चुका है you only have the petrol and the hybrid now डीजल एंजिन को बन कर दिया है क्योंकि भारत स्टेट 6 phase 2 नॉम्स अब आ चुके हैं जो सिर्फ ZX वेरियंट पर अवेलेबल थी वो अब V वेरियंट में भी अवेलेबल है जिशिस सेकेंड वेरियंट रोम तो उसमें भी वो अभी अवेलेबल है विजस्टारट डिल ओर 18,00,000 रूपीज एक शोरूम तो वो वेरियंट बैसिकली उसका डीजल का जो स्पेस है उसको फिल करना चाहरा है तो क्या आपको लगता है इस पूरे स्ट्राटीजी के बारे में और दीजल गॉइंग आउट या आपके कुछ सवाल है अबाट पेट्रोल और अप्रिड प्लीज लेट में नो तुनिंग में कोई चेंज नहीं है फेट्रोल और हाया है वह थोड़ी बढ़ गई है अनली ट्यूनिग चेंज कुछ नहीं है तेस्टिंग के परामिटर में कुछ चेंज आ गया है तो उसकी वएसे थोड़ी हायर फ्योल अपने इस चैनल को या वड्राइब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीज़ेगा इस वीडियो को शेर भी कीज़ेगा अगर हो सकतो और इस रिव्यू को नौ मार्च को ओवरड्राइब चैनल पे चेक आउट कीज़ेगा उसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा जैसे ही वीडियो लाइव हो जाएगा थैंक यू सो मच पो वाचें झाल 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 झाल